नमस्कार, हर हर महादेव, जय श्री शंकर शंभू। स्वागत है आप सबका अपने प्लेटफॉर्म और private teacher dot com पे। केवीएस के प्रश्नों की एक हमारी श्रृंखला चल रही थी और बीच में थोड़ा सा ब्रेक आया। ब्रेक इसलिए आया क्योंकि भाई मेरी भी एक एक्सपेक्टेशंस थी। आ, वो एक्सपेक्टेशंस मेरी फुलफिल नहीं हुई। मैं उस तरह से व्यूज़ कमेंट जिस तरह से मैं आप लोगों से अपेक्षित रख रही थी वो मुझे मिला नहीं बट फिर भी मैं एक टीचर हूँ और मेरा काम है सिखाते रहना बिना किसी रिवर्ट के बिना किसी रिज़ल्ट के बिना किसी अपेक्षा के। तो चलिए आज जो इस सीरीज़ में मैं प्रश्न आपके साथ में जो शेयर करने वाली हूँ वो ये है कि अगर आप टीचर बनते हैं तो समाज में आप क्या बदलाव लाएँगे या टीचर बन के समाज में आप कैसा बदलाव लाना चाहते हैं। तो ये तो क्वेश्चन आपके देखो सेम ही है कि मतलब टीचर बन के आप समाज में क्या बदलाव लाओगे। और देखो हर किसी का अपना अलग सोच होती है, सबके अलग विचार होते हैं, सबके अलग प्रोस्पेक्ट्स होते हैं, सबकी अलग भावनाएँ होती हैं। सपोज़ अगर मेरे से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आप टीचर बन के समाज में कैसा बदलाव लाओगे, तो देखो मैं उनको साफ़ बात ये बोलूँगी कि sir if I will get chance to be a teacher और अगर मैं टीचर बनूँगी तो मैं बच्चों को सिखाने के साथ साथ में उनके पेरेंट्स को भी सिखाने का काम करूँगी। वो पूछेंगे कैसे? तो देखो मेरा मानना ये है कि बच्चों को तो शिक्षित करने का आपका कार्य है ही है, उसके लिए तो आप स्कूल ज्वाइन कर रहे हो, बट अपार्ट फ्रॉम दैट आप एक शिक्षक हो और समाज को भी शिक्षित करना आपका ही दायित्व है। और समाज जो आपके बच्चे हैं उनके जो पेरेंट्स आपसे मिलेंगे, आपके आसपास का समाज वही बनेंगे। और जैसे पेरेंट्स हैं, पेरेंट्स की क्या होती है ना कि they are stereotype, उनके अंदर लिंग भेद होता है, लड़का लड़की में वो भेद करते हैं। तो सबसे पहले हम उनकी इस भावना को, जो भी जैसे अगर मैं रूरल एरिया में गई और वहाँ पे अगर मुझे चांस मिला तो मैं उनकी इस भावना को दूर करने की कोशिश करूँगी। मैं उनको बताऊँगी कि लड़का लड़की एक समान है। अपार्ट फ्रॉम दैट मैं एक बच्चे को कॉन्फिडेंट बनाऊँगी। जो भी पर्टिकुलर टॉपिक मुझे पढ़ाने के लिए मिलेगा मैं वो पर्टिकुलर टॉपिक तो पढ़ाऊँगी ही पढ़ाऊँगी। अपार्ट फ्रॉम दैट बच्चे के अंदर मॉरल वैल्यूज का भी विकास करूँगी, क्योंकि जो आज की छोटी जनरेशन है वो कल का भविष्य है। अगर उन्हें सिर्फ़ ज्ञान प्राप्त होता रहेगा और उन्हें नैतिक शिक्षा नहीं मिलेगी, मॉरल वैल्यूज नहीं मिलेंगे, तो कल को वो जनरेशन एजुकेटेड तो रहेगी, मतलब लिटरेट रहेगी, पर पढ़ी लिखी नहीं रहेगी। जो कहते नहीं है कि पढ़ा लिखा होना और पढ़ा लिखा व्यक्तित्व जो एक अलग चीज होती है ना, तो बच्चे के अंदर अगर मॉरल शिक्षा नहीं रहेगी तो बच्चे को हम सबसे पहले मॉरली एजुकेटेड करेंगे। Apart from our subject that is our work, उसको हम सिखाते रहेंगे कि किस तरह से किसी की हेल्प करनी चाहिए या थैंक्स बोलना, वोट ऑफ़ थैंक्स, काइंडनेस, ऐसे करके कराएँगे। वो मुझसे पूछेंगे कि आप किस तरह से बच्चों के अंदर इस मॉरल भावना को जागृत करोगे, तो मैं उनको बताऊँगी कि मैं एक पर्टिकुलर वीक डिसाइड कर लूँगी कि this week is kindness week, की जहाँ पे आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ लोगों के बारे में काइंड होना है और जस्ट टू बी काइंड आपको ज़रूरत नहीं है कि आप उनकी किसी तरह से हेल्प करें। अगर आपको कोई बच्चा अच्छा लग रहा है तो you can praise him praise her आपको अगर कोई टीचर अच्छी लग रही है तो आप उसको प्रेज कर सकते हो। आप बोल सकते हो मैम से कि मैम thank you आज आपने बहुत अच्छा पढ़ाया। मैम thanks आज आपकी साड़ी अच्छी लग रही है। या मैम आज आप बहुत प्रिटी लग रही है। किसी बच्चे ने आपको कोई चीज़ दी तो उनको thanks बोलना सिखाएँगे। तो इस तरह से बच्चे के अंदर इन छोटे छोटे आदतों का विकास करके हम उन्हें मॉरली एजुकेटेड करेंगे। दूसरा, हम बच्चों का कॉन्फिडेंस बढ़ाएँगे, क्योंकि आज की ही जनरेशन कल का भविष्य बनने वाली है और ज़ाहिर सी बात है उनका कॉन्फिडेंस बूस्ट होना चाहिए। तो कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए आप क्या करेंगे? ये उनका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा। तो कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम बच्चे को रोल प्ले जैसी एक्टिविटी देंगे, हम बच्चे का आ, क्या कहते हैं डिबेट करा देंगे। छोटे बच्चे डिबेट नहीं कर पाएँगे, लेकिन हाँ हम उनको बोल देंगे चलो क्लास में आकर के इस टॉपिक पे, पर्टिकुलर टॉपिक पे बात करो। अगर बच्चा मैथ्स में वीक है तो उसको हम बोर्ड पे बुला करके सम सॉल्व कराने की जो हमारी टेक्निक है हम उसका यूज़ कर सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that आप बच्चे का होलिस्टिक डेवलपमेंट जब करने लग जाएँगे ना तो ऑब्वियस सी बात है जो आने वाला समाज है वो अपने आप अच्छा हो जाएगा। तो आप उनको एक बहुत शॉर्ट में बोलिएगा कि सर मैं एक टीचर जब होंगी तो मैं समाज का या मैं किस तरह से समाज की सहायता करूँगी, तो मैं इसी तरह से उनके पेरेंट्स को, बच्चों को मॉरली एजुकेटेड करके और मैं समाज की सहायता इस प्रकार से करती रहूँगी। बाकी आपका क्या विचार होगा इस बिहाफ पे कि आप एक टीचर बन करके समाज में कैसा बदलाव लेकर आएँगे, इसके बारे में आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। देखिए, मैं तो यही कहूँगी कि मैं पेरेंट्स को भी एजुकेटेड करूँगी कि उनको बच्चों से बहुत उम्मीद नहीं लगानी है, बच्चों के प्रति उन्हें बहुत हार्श नहीं होना है, बच्चों को उनके कैलिबर को खुद पहचानने देना है, उन्हें फोर्स नहीं करना है कि अगर वो डॉक्टर है तो बच्चा भी डॉक्टर बने, क्योंकि ये आवश्यक नहीं है कि डॉक्टर माता पिता की संतान डॉक्टर ही बने, हो सकता है कि वो डांसर बनना चाहता हो। तो let explore the particular child his और हर कैलिबर, उसे एक्सप्लोर करने दे। और बच्चे को भी इसमें हम मदद करेंगे कि बेटा what you want you do that only thing. ज़रूरी नहीं है कि आप इंजीनियर बनो, साइंटिस्ट बनो, मैं उस बच्चे को जो वो बनना चाहता है वो बनने में उस बच्चे की हेल्प करूँगी। और इस तरह से जब एक स्वच्छ माइंड, मतलब एक स्वच्छ शरीर, स्वच्छ दिमाग और स्वस्थ शरीर, स्वस्थ दिमाग रहेगा तो आने वाली जनरेशन अपने आप एजुकेटेड रहेगी, उसे हर तरह से हर चीज का प्रयोग करना पता होगा। और इस तरह से आजकल बहुत सारे ट्रेंड्स खुल चुके हैं, तो उन बहुत सारे जो ट्रेंड्स खुल चुके हैं, नई नई आशाएँ खुल चुकी हैं, तो वहाँ बच्चा अपने आप को स्टेब्लिश कर पाएगा। और इस तरह से हर चीज में योगदान होगा। अगर जनरेशन आने वाली अच्छी रहेगी तो ज़ाहिर सी बात है देश की इकोनॉमी अच्छी रहेगी, देश अच्छा जाएगा, सब कुछ अच्छा जाएगा। तो फोर्स नहीं करना है। इस तरह से हम अपनी बात को समाप्त करेंगे और मैं अपनी इस वीडियो को भी यहीं पे समाप्त करती हूँ। आप कमेंट जरूर करके मुझे बताइएगा कि अगर आप एक शिक्षक बनते हो या अगर आप एक शिक्षक हो और आप मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज मुझे कमेंट में बताइएगा कि आप समाज में किस प्रकार का बदलाव करना चाहेंगे। ठीक है।